ये आगे गड्डी। हाँ ये ये फुल डैमेज है, फुल डैमेज है।
अच्छा मुकेश ये माइक सेट कर दे, ऑडियो चेक कर ली तूने? अच्छा तूने वॉइस ओवर चालू कर दी? अबे चप्पल फेंक के मारूंगा तेरे को, अकल नाम की कोई चीज नहीं है। खैर वो तो हम दोनों में ही नहीं है। अब इस लाइन को कट कर दियो, ये मत बोलियो कि ये भी भूल गया और मैंने मतलब यूट्यूब पर डाल दिया ये भी लाइन। तो खैर दोस्तों आज का जो गेम प्ले वीडियो होने वाला है ना, इसमें यार आपको ना पीली झाड़ी में लेटा हुआ सांप दिखेगा, हरी झाड़ी में लेटा हुआ सांप दिखेगा, समुद्र में नाव लेते हुए भागते हुए बंदे दिखेंगे, ब्रिज कैंप दिखेगा और तरह तरह के जानवर इस गेम प्ले में आपको दिखते रहेंगे। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेरे बड़े भाइयों और उनके छोटे बहनों कैसी हो, स्वागत करता हूं आज आपका एक और bgmi के गेम प्ले वीडियो में, जहां पर मैं करता हूं अपनी घिसे पिटे सी कमेंट्री और आप लोगों को देखने के लिए मिलता है इसके साथ साथ एक बहुत ही नकली एंटरटेनमेंट। तो भाई सीधा नीचे उतरते हैं, गन हाथ में आती है, बंदा आगे दिखता है, तो देखो फिर क्या होता है।
अरे गन नहीं मिली।
तो इसकी तो यहाँ पर पेटी बना दी और उसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ी बहुत अच्छी खासी लूट कर ही रहा होता हूँ कि एक नंबर और चार नंबर को कोई छत पर नॉकआउट कर देता है। तो पहले सुनो यहाँ पर तुम।
अरे कहाँ से मारी गई ये?
अरे कहाँ से?
पता पता नहीं कहाँ से मारी। अरे वाह।
अब जैसे ही दोनों यहाँ पर नॉकआउट होते हैं तो भाई मुझे लगता है कि मुझे ही ऊपर जाना पड़ेगा और उसके बाद मैं सीधा भगते हुए ऊपर जाता हूँ और बंदा मतलब कैंपिंग करके बैठा होता है जो भी नॉकआउट कर रहा होता है। तो देखो क्या होता है,
हाँ थोड़ा एक दूसरा डैमेज मिले थे।
भाई साहब पकड़ में तो आ गए, अब इनकी पेटी बनाएंगे।
गोल्डन का
अब यहाँ पर मुझे लगता है कि भाई मामला खत्म हो चुका है और उसके बाद मैं इसकी पेटी को लूट ही रहा होता कि मुझे आगे से फायरिंग पड़ती है,
अरे मरिए।
गोलियां पड़ती है, मैं कवर में आता हूँ। उसके बाद मुझे लगता है ये रश करेगा लेकिन नहीं करता, तो मैं फर्स्ट एड लगाता हूँ। लेकिन उसके बाद
मैं आ रहा।
लंबा या
तो यहाँ पर मुझे गलत वक्त पे फर्स्ट एड लगाने का नतीजा मिल गया। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैं यहाँ पर नॉकआउट हो गया, लेकिन जैसे तैसे करके भाई दो नंबर ने यहाँ पर संभाल लिया और यहाँ पर मैं रिवाइव होता हूँ। रिवाइव होने के बाद सीधा इस बंदे की यहाँ पर पेटी बनाता हूँ जिसने मुझे नॉकआउट किया और उसके बाद आगे की तरफ जाता हूँ भाई अपार्टमेंट की तरफ, क्योंकि वही एक जगह बाकी थी जहां पर मुझे बंदे मिल सकते थे। कि इतने में भाई मुझे आगे की तरफ एक बंदा दिखता जो कि एकदम मस्त मौला भाग रहा था। तो देखो फिर इसके बाद यहाँ पर यह भी गाना गा रहा होगा कि भाई मौला ले ले मेरी जान, ऐसे कुछ गाना था ना। हाँ तो भाई इसके बाद इसका एक और बंदा आता है जो कि इसकी पेटी लूटने आता है कि पता नहीं क्या ही कर रहा होता है। तो देखो लपेटते हैं।
हाँ हाँ मिल गया।
तो भाई इसी के साथ साथ इस वाले भी बंदे की यहाँ पर पेटी बना देते हैं और उसकी पेटी बनाने के बाद आगे की तरफ भाई जब मैं अपार्टमेंट की तरफ होता हूँ तो मुझे भाई एक बंदा दिखता है जो कि पता नहीं बंदा होता है कि बॉट होता है, तो उसकी भी यहाँ पर पेटी बनाते हैं और सीधा गाड़ी को लेकर के यहाँ से हम सारे आगे बढ़ जाते हैं। और जब आगे की तरफ जा ही रहे होते हैं तो भाई घास के तरफ ना मतलब तीन बंदे होते हैं जो कि भाई दो गाड़ियों में बट के जा रहे होते हैं। तो दो बंदे तो गाड़ी में आगे की तरफ निकल जाते हैं, लेकिन एक बंदा गाड़ी के साथ पीछे छूट जाता है। और उसके बाद भाई जैसे ही हम उसको लपेटेंगे कि उसके बाकी के भी बंदे हमसे फाइट लेने आ जाएंगे। और उसके बाद क्या होता है खुद ही देखो।
ये आगे गड्डी। हाँ ये ये फुल डैमेज है, फुल डैमेज है।
तो भाई अटक कहाँ मैं
अरे भाई साहब।
Watch out!
लड़े
कोई बात नहीं, बैठो कवर में।
अब यहाँ पर मुझे एकदम संभल के काम लेना था, वरना क्या बोलते हैं वो पासा कभी भी पलट सकता था और सारा भार मेरे ऊपर आ जाता। आगे देखो,
एक एक और बंदा, एक और बंदा, हाँ एक और। हाँ वो फिनिश फिनिश हो गई इसका।
लेकिन यहाँ पर तुम्हारे भाई ने पासे को फेविक्विक से चिपका रखा था, तो भाई पासा पलटता कैसे, पासा वहीं पर जमा रहना ही था क्योंकि भाई तुम्हारा भाई अभी भी जिंदा है। तो यार इसी के साथ साथ यहाँ पर सभी को रिवाइव देते हैं और उसके बाद लूटा पार्टी करते हैं। और यार तुम लाइक का बटन जरूर दबा देना जो कि वीडियो के नीचे ही है, और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर चैनल पर नए हो तो। चलो अब आगे की बात करते हैं। तो आगे का ये सीन होता है कि हम गाड़ी पकड़ के सीधा निकल जाते हैं भाई मिल्ठा के पुल के पास, और जैसे ही वहां पर पहुंचते हैं तो भाई हमें लगता है बंदे ब्रिज कैंप कर रहे होंगे, पर यह बात सच होती है, सच में बंदे ब्रिज कैंप कर रहे होते हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ पर एक नंबर कुछ कहते हैं, सुनो तुम भी।
अरे एक नाव, एक नाव नाव लेके जा रहा है बंदा पानी में, ब्रिज की तरफ जा रहा है।
तो भाई जैसे कि तुमने यहाँ पर सुना कि भाई आगे की तरफ से पानी में एक बंदा नाव लेकर के जा रहा है, तो मैं यहाँ पर इंतजार करता हूँ कि भाई ये यहाँ पर किनारे पे कब आएगा। और जहां तक मुझे लगता है ये भी ब्रिज कैंप वालों का ही साथी था। तो उसके बाद क्या होता है देखो,
फिर गई।
वाह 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 वाह।
ये बंदा ब्रिज कैंप करने के लिए भाई इतना ज्यादा उतावला हो रहा था कि भाई इसको इतना भी ख्याल नहीं रहा कि भैया जी पीछे हम भी खड़े हैं।
यहाँ पे तो बहुत
तो यहाँ पर फटाक से इस बंदे की पेटी बना दी और उसकी पेटी में से भाई मुझे ग्रोसा मिल जाती है। और ग्रोसा को लेने के बाद भाई मैं पुल की तरफ आगे जा ही रहा होता हूँ कि पुल पे एक भगता हुआ बंदा दिखता है। अब सारा फोकस इस ब्रिज वाले बंदे पे होता है कि भाई नीचे से फुटस्टेप आने लग जाते हैं। तो मैं देखता हूँ भाई नीचे की तरफ कौन है, और एक बंदा भाई पानी से तैर के आया हुआ होता है। उसकी प्लानिंग क्या होती है मुझे नहीं पता, लेकिन क्या होता है देखो।
एक यहाँ पे
कहाँ पर, कहाँ पर देखिए खत्म।
अब जो बंदा पुल पे भग रहा होता है भाई वो दो नंबर को नॉकआउट कर देता है और उसके बाद यार यहाँ पर एक नंबर को सिचुएशन हैंडल करनी पड़ती है। अब आगे देखो,
मार लो।
अब जैसे ही एक नंबर इसकी पेटी बना देता है तो यहाँ पर भाई मुझे फुटस्टेप आने लग जाते हैं। तो मैं देखने लग जाता हूँ कि आखिरकार बंदा है कहाँ, पर बंदा दिख ही नहीं रहा होता, लेकिन उसके फुटस्टेप आ रहे होते हैं कि इतने में भाई हमारे को दोनों तरफ से गोलियां पड़नी चालू हो जाती है। जिस तरफ हम होते हैं वहां से भाई हमारे पर कोई स्नाइपिंग कर रहा होता है और दूसरी तरफ से भाई कोई सप्रेसर लगा करके गोली चला रहा होता है। तो भाई मैं तो सीधा पुल से नीचे उतर जाता हूँ कि इतने में भाई जितने भी मेरे बाकी टीममेट्स होते हैं उनको भाई गोलियां दबा के पड़नी चालू हो जाती है। तो वो अपनी गाड़ी को लेकर के भाई आगे की तरफ निकल जाते हैं और भाई मैं जोन में पीछे की तरफ छूट जाता हूँ। तो भाई जैसे ही जोन आ जाता है तो जो बंदा सप्रेसर लगा करके गोली चला रहा होता है वो भी भाई अपनी गाड़ी को लेकर के पुल पार करता है, जैसा कि आप यहाँ पर मैप में देख ही पा रहे होंगे। और उसके बाद यहाँ पर भाई गोली चलने की आवाज आती है, तो सुनो तुम भी। अब गोली चलने की आवाज आती है तो मैं समझ जाता हूँ ये बंदे यहीं पर रुके हुए हैं कि एक नंबर कुछ कहता है, सुनो।
आप निकले भैया, पानी से बाहर निकले,
मैंने कहा मैं तो पानी से बाहर निकल गया हूं, लेकिन तुम लोग कहाँ हो बे? फिर से गोली चलने की आवाज आती है और यहाँ पर भाई एक सांप जो है हरी हरी घास में भाई धूप सेक रहा होता है, देखो यहाँ पर।
पानी से निकले।
यार, टेंशन है।
अब यहाँ पर भाई मेरे पर थर्ड पार्टी हो जाती है, क्योंकि जैसे ही मैं इसकी यहाँ पर पेटी बनाता हूँ कि दूसरी टीम के भी बंदे यहाँ पर आ जाते हैं और भाई वो जो है यहाँ पर पता नहीं किसकी पेटी बना देते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं हरा धुआं आ जाता है। और इसके बाद यहाँ पर भाई मैं अपने टीम वालों को भी बुलाता हूँ।
कोई नहीं, यहाँ पर रोकिए, यहाँ पर रोक।
Marked a location.
अब मेरे टीम वालों के भी अपने अलग ही लफड़े चल रहे होते हैं भाई, एक कहता है पेट्रोल बचाना है और दूसरा कह रहा होता है भाई गाड़ी यहाँ ले चल वहां ले चल। तो भाई इसी बात का इनका झगड़ा चल रहा होता है। तो मैंने कहा कि भाई इनसे ना हो पाएगा, अब जो करना है मुझे करना पड़ेगा। और भाई आगे की तरफ मुझे बंदे दिखते हैं, तो उसके बाद क्या होता है देखो।
अच्छा वहां पर सुने नहीं जाए,
तो इस तरीके से यहाँ पर इन सबकी पेटी बना देता है और उसके बाद यहाँ पर भाई फटाक से यहाँ पर दो नंबर को रिवाइव देता है, क्योंकि जोन भी आ गया था। और उसके बाद हम अपनी गाड़ी को लेकर के सीधा आगे की तरफ निकलते हैं। और भाई गाड़ी का पेट्रोल सच में बहुत ज्यादा कम हो गया था और शायद इसीलिए ये लोग यहाँ पर लड़ाई कर रहे होंगे। लेकिन भाई ये जो गाड़ी है हमारे को जोन के नीले हिस्से से तो बाहर निकाल देती है, लेकिन अभी भी हम पूरी तरीके से जोन में नहीं थे। और हम थोड़ा आगे जाते हैं और हमारे को एक बग्गी मिल जाती है। तो हम बग्गी को लेकर के भाई गाड़ी की तलाश करने जाते ही हैं कि इतने में भाई हमारे को एक नंबर कुछ कहते हैं, सुनो।
बंदे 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 भैया।
अब यहाँ पर हमारे को एक सांप की स्क्वाड मिलती है भाई, और एक भी बंदा जमीन पर खड़ा ही नहीं पाता भाई, सारे लेटे होते हैं देखो। तो यहाँ पर मुझे एक ही किल मिलती है और भाई यहाँ पर एक नंबर जो है वो दो किल लपेट लेता है और हमारे से पूछते भी हैं।
ऑलरेडी हो गया भैया।
तो मैंने भी इस पर कहा कि यार तुम इतने बड़े वेपन मास्टर हो यार कि मतलब ऑल डेड हो गया होगा, इसमें सोचने वाली बात क्या है। खैर यार वेपन मास्टर से मेरे को याद आया, मैंने भी तो वेपन मास्टर कर लिया। खैर तुक्के तुक्के में हो गया, मुझे खुद ही नहीं पता चला मेरा वेपन मास्टर कब हो गया। और चलो यार अब आगे की बात करते हैं, छोड़ो ये सब बकवास की बात। यहाँ पर मुझे awm मिल जाती है भाई इनके पेटी में से, और यहाँ पर एक और सांप बाकी होता है जो कि हमारे एक और बंदे को लपेट लेता है। एक और बंदे को क्यों कह रहा हूँ, एक बंदे को लपेट लेता है देखो।
ये हुई बात। अबे कहाँ पर, रुक रुक रुक, तो मैं भी देखता हूँ।
Watch out!
ये है किधर? अरे भाई कहाँ
अरे क्या गलती करा था।
अब यार तुमने यहाँ पर इस बंदे को देखा, मतलब क्या ही छुप रखा था यार, एकदम भी पता ही नहीं चल रहा था कि कहाँ पर है। लेकिन जैसे तैसे यहाँ पर दिखा और यहाँ पर सीधा इसकी मंदिर की घंटियां बजाई और पेटी बना दी। अब यहाँ पर भाई सीधा चार नंबर को रिवाइव देते हैं और गाड़ी को लेकर के भाई आगे की तरफ निकल जाते हैं। और भाई दो ही बंदे बाकी होते हैं, जिनमें से भाई हम तो उन दो बंदों को नहीं ढूंढ पाते, पर आपस में वो दोनों बंदे एक दूसरे को ढूंढ लेते हैं और भाई एक जो है दूसरे की पेटी बना जाता है। तो आखिरकार यहाँ पर एक ही बंदा बचता है और भाई मुझे आगे से वो बंदा भागते हुए दिखता है। तो देखो यहाँ पर awm से क्या करेंगे देखो।
पाँच ओवर के दिख रहे।
बंदे दिखे?
आपका ये ना था।
अब awm का शॉट तो लगा लेकिन बॉडी शॉट लगा, तो इसलिए यहाँ पर उसकी पेटी नहीं बनी। और उसके बाद यहाँ पर मैं एक और शॉट देता हूँ और उसके बाद तुम्हें यहाँ पर पता चलेगा कि भाई awm की तो कोई औकात ही नहीं है। देखो यहाँ पर
एक ही है, एक ही है।
है बड़े।
यहाँ पर भाई मुझे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता कि यहाँ पर भाई मुझे किल नहीं मिली, लेकिन मुझे फर्क इस बात से पड़ता है कि यहाँ पर भाई awm की इज्जत ही नहीं की गई। भाई यहाँ पर सारा डैमेज awm ने दिया और भाई उस घटिया सी मोसिन स्नाइपर ने भाई यहाँ पर मतलब किल को टपा लिया। भाई फर्क इस बात से पड़ता है। तो यार यहाँ पर मतलब क्या ही बताऊं, बहुत ज्यादा दुख हुआ इस बात से, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं। यहाँ पर भाई हमारा मुर्गी मुर्गी डिनर हो ही गया। तो यार क्या ही बताएं, जैसे तैसे यहाँ पर भाई जबरदस्ती के मजे आ ही गए। तो यार अब मैं तुमसे बस यही कहूंगा कि यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना अगर अभी तक नहीं किया और अगर भूल गए हो तो, और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नए हो, और बेल आइकन को ऑल पे दबा देना, तभी तो तुम्हें नोटिफिकेशन मिलेगी, वरना बोलते रहते हो कि भाई नोटिफिकेशन मिलती नहीं है। तो यार अब मैं तुमसे बस क्या ही कहूं, अब मैं तुमसे बस यही कहूंगा कि यार कुल मिलाकर के आज की वीडियो में इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में। टाटा सायोनारा, बाय बाय।
एक, एक और बंदा, एक और बंदा, हाँ, एक और बंदा।
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you.